उसका लेवल अपने आप उपर आ जाएगा, तो आप कोशिच करो कि जो आपके पास हॉस्पिटल में है, जो ऑक्सिजन पे जो है, उनको कितनी ऑक्सिजन की जरूरत है, अगर उनको भुखार नहीं है, अगर उनको कफ नहीं है, अगर उनकी चेस्ट में इंफेक्शन ज़्या इन जिनको बुखार भी है, जिनको चेस्ट में severe infection है, जिनको कफ भी है और उनका SPO level भी down है, ये चार पॉइंट्स जहां पर हो रहे हैं, उनको आप यहां पर oxygen पर रखो, नहीं तो psychologically उनको treat करके, मैं आपको वीडियो अभी दिखाती हूं इसमें, चेस्ट उनको फिजियो थे पर उक्सिजन चाहिए, तो ये oxygen किसको चाहिए, किसको नहीं चाहिए, ये चीज़ आप लोगों को बहुत समझदारी के साथ, बहुत intelligence के साथ आपको देखना है, कि हमें oxygen किसको चाहिए, देनी है, किसको नहीं देनी है, क्योंकि slender लोग store करके रखने लगे, ये सारी चीज पर भी नहीं है, और उनको खासी भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा level down आ गया, तो आप उनको concentrator से दे कर, saturation का, और उनको तुरंद परवाव से घर बेजो, कि आप घर जाओ, कोई दिक्कत आती है, तो phone कर लेना, ठीक है, इस तरह करके आप oxygen वालों को कम करो थोड़ा, और इस के इसके साथ-साथ, अगर oxygen concentrator की और जुरुरत है, तो आप, मैं अपने कोटे से भी जो है, आपको 10 लाग रुपया देती हूँ, oxygen concentrator और मंगा लो, और oxygen concentrator मंगा के, कुछ जगाओं पर कमरों के अंदर, oxygen concentrator लगा कर दो-दो-चार-चर, और वहाँ पर patients को लाओ, psychological की उनको इफेक्ट पड़ता है, वे उनको थोड़ी देर आपने लगा दिया, नोकर भी ठीक हो गया, और उसके बाद वो लोग घर चले जाएं, दस लाग रुपया मैं, oxygen concentrator के लिए आपको देरी हूँ, पूरे डिस्क के लिए, जहां कहीं पर भी जूरत है, ये साथ-साथ-सतर जा कुछ होना नहीं चाहिए, ये आप लोगों की और हमारी मिल्यू-जूली जिम्मेवारी है, रेमिडी सिवेर जो मेडिसिन है, उसकी कहीं पर कोई दिक्कत है, तो वो मुझे बताएं, और भी कोई life saving drug अगर है, कहीं पर कोई दिक्कत है, तो आप मुझे बताएं, मेरा constant उप आपको तो मालूम भी होगा, कि कई बार fever high grade आ रहा है लगातार 7-8 दिन तक, अगर वो हमारा crossin से paracetamol से भी ठीक नहीं हो रहा है, तो आम उसको steroid देते हैं, steroid से उसके बाद उसका fever जो है, वो down आना शुरू हो जाता है, तो लोगों को आप इस तरह से भी जाग रूप क कि कितना अपने आपको समालेगा, कितना देखेगा वो, पैनिक जादा हो रहे हैं लोग, 98% लोग ठीक हो रहे हैं, जाग रूपता फैलाने की बहुत सक्स जरूरत है, इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि इस तरह के जो टैंप्स लगाएं, वीडियो कॉन्फरेंस करें, लो इसमें आप उनकी सायता लें, जगा जगा पर लोगों को सक्तिक हैं उनको, मास्क लगा के रखें, और इसके सासाथ कहीं भी इकठे ना हो, और एक और तीसरी बाद, कि अभी एक दिस्टिक में मैं को देखने में आया है, कि वहाँ पर किसी होटल वाले ने बड़ा अच्छ बच्चे नेगिटिव हैं, माबाप अगर खाना बना के बच्चों को भी देंगे तो वो भी नाच्रल पॉजिटिव आ जाएंगे, तो अगर उनको खाना पूरा बाहर से आ रहा है, तो छेसा दिन की बात है, सब मिलके जितनी भी चाहे हमारे जो बड़ी-बड़ी संस्था हमारे बुर्द्वारे है, मंदिर है